Good morning यार। So welcome to Study Mission. So I hope कि आप सभी लोग अच्छे हैं और अच्छे से लाइफ एंजॉय कर रहे हैं स्टडी के साथ साथ। सो गाइज, अभी <clears throat> मैं आपके साथ उपस्थित हूँ एक नए लेक्चर के साथ, और ये लेक्चर G20 summit, जिस पे मैंने आपके से बात किया था कि इस पे लेक्चर बहुत जल्दी ही आने वाला है, तो ये लेक्चर उसी पे है, G20 summit के ऊपर, क्योंकि भी, भी आपको पता है कि हमारे इंडिया में, इंडिया ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से परफॉर्मेंस कर रही है अपने इंटरनेशनल लेवल पे, तो इसलिए इंडिया को अभी G20 summit के लिए presidency मिल चुकी है। उस presidency में हमारे प्रधानमंत्री जी के साथ क्या-क्या बातें हुई, क्या-क्या मुद्दों पे डिस्कस किया गया, किस-किस टॉपिक पे, उसके लिए हम लोग बात करेंगे। फिर बात करेंगे UNSC के लेकर, United Nation Security Council ये क्या होती है, G20 summit क्या होती है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से। बात करते हैं गाइस G20 summit. ये G20 summit जो होता है ये क्या होती है, G20 होता क्या है, व्हाट इज द G20। आपके मन में बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे। G20 खैर क्या है कि G20 है ग्रुप, किसका ग्रुप, कंट्री का ग्रुप। जी हाँ, जैसे आप जैसे कि 20 लोगों का ग्रुप जो हो जाता है, वैसे ही 20 कंट्री का ग्रुप है ये, ठीक है। तो 20 कंट्री में से 19 कंट्री का ग्रुप है और बाकी एक European Union है, ठीक है। तो एक European Union को लेकर और 19 कंट्री को लेकर ये बन गया था हमारा G20। G20 के पहले बहुत सारी G7 भी है, G5 भी है, तो उसके लिए अलग से चीज़ें हैं, अलग से बताए, बताई जाएंगी उसके बारे में आपके वीडियो में। लेकिन अब G20 के बारे में बात करते हैं सबसे पहले, तो G20 में सबसे पहले हम बात करें तो 19 कंट्रीज आती हैं, group of the 19 countries, and एक होता है European Union. इसकी बात करें, स्टेब्लिश की बात, बात करें गाइस, तो 26 सितंबर 1999 को 1999 में इसको बनाई गई G20 को। और सबसे पहला सवाल कि G20 बनाने की ज़रूरत क्या थी, तो 1991 में हमारे इंटरनेशनल लेवल पे इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा था। अब इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा था तो इसके वजह से ट्रेड वरेड भी सारे खत-, चीज़ें ख़त्म हो गई थी, मतलब अस्थिर नहीं थी चीज़ें, टिकाऊ नहीं थी। इसलिए हमारे इंटरनेशनल जो काउंसलिंग थी हुई थी, और उसके बाद बताया गया कि ट्रेड को अच्छा बनाने के लिए हमको एक ग्रुप बनाना पड़ेगा। तो ट्रेड को आगे बढ़ाने के लिए बाकी इसमें पॉलिसी जुड़ती गई, बाकी इसमें रूल जुड़ते गए, तो उसके हिसाब से चेंज होता गया। लेकिन सबसे पहले बात करें तो इसको ट्रेड के माध्यम से ही बनाए गए थे ये ग्रुप, कि ट्रेड अच्छा करेंगे हम लोग इंटरनेशनल लेवल पे। तो 26 सितंबर 1999 को फिर से ये इस्टेब्लिश किया गया G20 ग्रुप, ठीक है। तो ये 19 कंट्रीज का ग्रुप था और 1 यूरोपियन कंट्री है, ठीक है।
अब बात करते हैं यूनियन। तो थीम क्या थी इसकी अगर बात करें तो 2021 में, जैसे कि आपको पता है कि 2020 में, 2019 में कोविड था, 2021 तक, तो इसमें क्या हुआ कि हमारी जो इकोनॉमिक्स थी ये क्राइसिस में चली गई है, ठीक है। आपको पता है इंडिया हो चाहे रशिया हो चाहे चाइना हो चाहे फ्रांस हो, चाइना से तो खैर स्टार्ट ही हुई थी चीज़ें। तो अब क्या हुआ है कि इंटरनेशनल, इंटरनेशनल लेवल पे ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं मजबूत नहीं थी, पॉलिसी बिगड़ गई थी, इकोनॉमिक की हम लोग बात कहाँ से करेंगे, हम खाने पीने की भी लालच पड़ गई थी बहुत सारे देशों में। तो क्या हुआ, तो ये सारी कंट्रीज ने बोला कि अब क्या करते हैं हम लोग कि एक थीम निकालते हैं और उस थीम के ऊपर हम काम करेंगे जिससे कि हमारा इंटरनेशनल लेवल क्या हो, सही हो, सुधार हो सके, हो सके। तो थीम दिया गया था recover together and recover stronger, ठीक है, यानी सबको लेकर चलने की बात की जा रही थी। जैसे मोदी जी बोलते हैं सबका साथ सबका विकास, तो वही चीज़ अपनाई गई थी, recover together and recover stronger. हम अच्छे से साथ में चलेंगे और मजबूती के साथ चलेंगे और फिर से रिकवर करेंगे। यानी जो हमारी इकोनॉमी की ख़राब हो चुकी थी, इकोनॉमिकल लेवल जो ख़राब हो चुका था पूरे इंटरनेशनल लेवल पे, उस चीज़ को फिर से रिकवर करने की बात की गई थी। तो ये थीम था 2021 का, ठीक है। और इस थीम से हम लोगों ने क्या किया, इकोनॉमिक के लेवल पे काफ़ी अभी हम लोग क्या हैं, सुधार कर पाए हैं। तो ये सेवनटीन्थ एडिशन था, ठीक है, ये सेवनटीन्थ एडिशन आपको देखने को मिला था 2021 का। लेकिन अभी मैंने आपसे बात किया कि 2022 में दिसंबर फर्स्ट से, अभी दिसंबर फर्स्ट 2022 से लेकर और आपको इसकी मीटिंग चलने वाली है आगे तक सितंबर तक 2023 तक, तो ये एटीन्थ एडिशन देखने को मिलेगा इंडिया में, जो कि जी जी ट्वेंटी की presidency कौन लिया है, इंडिया लिया है। तो अभी G20 की प्रेसिडेंट, presidency इंडिया लिया है, यानी तो ये न्यू दिल्ली में होने वाला है। कहाँ होने वाला है, न्यू दिल्ली में। तो न्यू दिल्ली में अभी ये presidency ली गई है इंडिया के द्वारा, तो ये एटीन्थ एडिशन होगा। और सेवनटीन्थ एडिशन कौन सा था, 2021 वाला। तो आपको थीम याद रखनी है कि थीम हमारा वही है, कौन सा, recover together and recover stronger, ठीक है। थीम काफ़ी बार पूछा जा, जा सकता है। फिर है India is a part of G20। आपके मन में सवाल होगा क्या इंडिया भी G20 का पार्ट है, तो जी हाँ, इंडिया भी क्या है, G20 का पार्ट है। India holds the G20 presidency in 2023, start the first December. मैंने जैसे आपको बताया कि फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट है presidency इंडिया के द्वारा ली गई है। presidency कहने का मतलब गाइस कि यहाँ पे जो प्रेसिडेंट होता है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं, ठीक है, जिस कंट्री, जो कंट्री हमारी presidency लेती है। तो अभी हमारे मोदी जी के द्वारा presidency ली गई है, तो इसलिए बोला जा रहा है कि इंडिया presidency ले रहा है G20 का 2023 में, जो कि दिसंबर दो हज़ार, अ, दिसंबर 2022 से स्टार्ट है, फर्स्ट दिसंबर से।
अब बात करते हैं तो ऐसा नहीं है कि इंडिया ये पहली बार ले रहा है, ठीक है, तो ये इंडिया दो बार ले चुका है। एक तो 2021 में भी लिया था इंडिया ने presidency, और अभी फिर 2022 में लिया है। तो second time in the within two years India ने लिया है presidency और इस पर काम कर रहा है, ठीक है। बाकी अगर बात करें कि फोकस क्या क्या रखने वाले हैं हम, कि क्या क्या फोकस होता है हमारे इस G20 summit का, मीटिंग का, तो फोकस क्या क्या होता है, तो इंटरनल सिक्योरिटी, जैसा कि आपको पता है कि इंटरनल सिक्योरिटी को लेकर बहुत ज़्यादा यहाँ पे कहीं ना कहीं दिक्कत चलने लगती है पूरे विश्व लेवल पे। जैसे कि अभी आप, आप अगर देख लो यूक्रेन का रसिया का वो जो वार हुआ, फिर चाइना कॉन्फ्लिक्ट हो, होता रहता है इंडिया के साथ, पाकिस्तान के साथ कहीं ना कहीं हमारा ये चीज़ें रहती हैं, आपको सब कुछ पता है। तो इसके लिए इंटरनल सिक्योरिटी को अच्छे से बनाए रखने के लिए, पीसफुल शांति तरीके से सब कुछ करने के लिए, इंटरनेशनल पीसफुल के लिए अपनाने के लिए, इन सारी चीज़ों के लिए भी फोकस हम लोग करते हैं। किसके द्वारा? G20 के द्वारा। यानी कि पूरी कंट्री जो बीस कंट्री है, बीस कंट्री मिलकर इंटरनल सिक्योरिटी का भी ध्यान रखती है, ताकि इंटरनल सिक्योरिटी क्या रहे, बना रहे। रसिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट अभी चला हमारा, तो रसिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट को भी देखा गया। और इसमें दो हज़ार इक्कीस की अगर बात करें तो 2021 में रसिया और यूक्रेन दोनों को बुलाया गया, लेकिन रसिया नहीं आया। बाय द चांस कोई भी हो सकता है, उसका मुद्दा कोई हो सकता है, तो इसलिए यहाँ पर ये भी देख सकते हो आप। फिर है सस्टेनेबल गोल्स। सस्टेनेबल गोल्स जो होते हैं, sustainable development गोल्स, तो ये sustainable development गोल्स हमारे सत्रह हैं, ठीक है। तो इस पर भी हम लोग फोकस देते हैं कि sustainable development गोल्स जैसे हंगरी हो गया, हंगरी इंडेक्स हमारा अच्छा होना चाहिए, ठीक है, इकोनॉमिकल अच्छी होनी चाहिए, पुअर्टी अच्छी होनी चाहिए, Education अच्छा होना चाहिए, गुड हेल्थ होना चाहिए। तो ऐसे बहुत सारे सत्रह गोल्स हैं जो कि seventeen goals at the level of the international. तो ये भी चीज़, इन चीज़ सारी चीज़ों पर भी फोकस करते हैं हम लोग। बात है सस्टेनेबल एनर्जी को लेकर। सस्टेनेबल एनर्जी दैट्स मीन्स कि आपकी अगर बात करें तो सस्टेनेबल एनर्जी मतलब क्या होती है, जो आने वाले समय में भी हमारा क्या कर सके, उपयोग में हम ला सके। जैसे कि सनलाइट की बात करते हैं, सोलर एनर्जी की बात करते हैं, तो इन सारी चीज़ों के ऊपर भी फोकस देने की बात की जा रही है इनके द्वारा। बाकी फ्यूचर ऑफ कंट्रीज, सारे कंट्री की फ्यूचर क्या रहने वाली है, हो सकता है आगे हम आ, आज बात कर रहे हैं स्पेस के लिए, हो सकता है आगे आने वाले समय में हम स्पेस में जाकर घर लेना नॉर्मली हो जाए, तो इन सारी चीज़ों के लिए बात करते हैं हम लोग। Space, new land forms, new land scope के स्कोप की हम बात करने लगते हैं, ठीक है, G20 से। अब बात करते हैं UNSC। ये जो सारा चीज़ है आपने पढ़ा समझा, G20, G20 summit, India presidency ले रहा है, तो ये सारा चीज़ आता कहाँ से है? तो ये आता है UNSC से। इसका मतलब क्या है? United nation security council. ये क्या करती है कि यूनाइटेड नेशन है, कोई भी मुद्दा होता है इंटरनेशनल लेवल पे तो यूएन फोकस में आ जाता है। यूएन क्या है? तो यूनाइटेड नेशन है। आपको जैसे कि पता है कि सबसे पहले क्या होता था कि सबसे पहले क्या जब शुरुआत होती थी हमारी, जैसे कि बहुत सारी कंट्री निकली, डेवलप की और अपने फ्रीडम लिया, तो उस समय क्या था कि केवल न केवल पावर किसका था, रसिया, सॉरी, रसिया का था। और उससे पहले भी अगर बात करें तो सबसे पहले पावर अभी कितना किसका था, अमेरिका का था, यूएस का। तो इसीलिए हम बात करते हैं, तो इसीलिए you, United Nation Security Council बनाई गई ताकि, और उसके बाद भी इंडिया अभी भी कहीं ना कहीं इस पे फोकस दे रहा है कि सबके पास क्या होनी चाहिए, अपने खुद का पावर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम एक व्यक्ति को या एक कंट्री को हम पावर दे दें, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए इसको लाया गया और ये इस्टेब्लिश किया गया 24 अक्टूबर 1945, ठीक है, 24 अक्टूबर 1945 को ये इस्टेब्लिश किया गया था। अगर इसमें बात करें तो इसमें नॉन परमानेंट मेंबर 10 कंट्रीज आती हैं, ठीक है, टोटल 15 कंट्रीज है। कितनी है? 15 कंट्रीज। किसमें? UNSC में टोटल 15 कंट्रीज है। 15 कंट्रीज में से नॉन परमानेंट मेंबर की बात करें तो नॉन परमानेंट मेंबर में 10 कंट्रीज आती हैं। 10 कंट्री की कौन सी है? नॉन परमानेंट है, और 5 कंट्री है परमानेंट मेंबर। अब सुन लीजिए कि परमानेंट मेंबर में कहीं ना कहीं बात करें तो China, France, Russia, UK, United Kingdom and United State. तो US, UK, Russia, France and China ये हमारे परमानेंट मेंबर हैं जिनको वीटो पावर भी मिला हुआ है। क्या मिला हुआ है? वीटो पावर। अब वीटो पावर क्या होता है दोस्त कि वीटो पावर का मतलब कि अगर इन पांचों में से कोई मुद्दा है, मान लीजिए तो अगर कोई काम कराना है इंटरनेशनल लेवल पे और इन पांचों में से अगर एक चाइना भी अगर सहमत नहीं होता है कि वो काम नहीं होना चाहिए तो किसी का भी पावर नहीं होगा, फिर टेन कंट्रीज मिलकर भी वो काम नहीं कर सकती है। यानी कहने का मतलब जो सबसे ज़्यादा पावर जो दिया गया है वो फाइव कंट्रीज के पास ही है, France, Russia, China and UK and USA. तो इन पांचों कंट्री के पास ऐसा पावर है कि अगर कोई भी कंट्री अगर कोई भी काम के लिए मना कर दे तो काम नहीं हो सकता है, और इन्हीं के पावर होगी तो कोई भी काम हो जाएगा। तो ये चीज़ है। तो कभी कभी इसका मिस यूज भी होता है, आपने देखा होगा वीटो पावर का मिस यूज करते हैं। और जैसे कि अगर बात करें <clears throat> हम इंटरनेशनल सिक्योरिटी, सिक्योरिटी में पीसफुल में, तो पीसफुल में क्या होता है कि हम अगर पाकिस्तान के लिए बात करें तो पाकिस्तान और इंडिया में जैसे कि वार होती रहती है, तो उसके लेवल पर भी चाइना कहीं ना कहीं हरकत कर जाता है, आ जाता है पावर में वीटो पावर लेकर और बोलता है कि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। ठीक है, चाइना आपका कब्जा, कब्जा कर रखा है, आपका जो भारत का रीजन है अरुणाचल प्रदेश वाला, ठीक है। तो वहाँ पर भी कहीं ना कहीं चाइना अपना दबदबा बनाता है, क्यों? क्योंकि इसके पास वीटो पावर है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हैं हम लोग, तो ये, ये निकलता है मुद्दा कि कहीं ना कहीं परमानेंट मेंबर क्या करते हैं, अपना खुद का रवैया अपनाए रखते हैं वीटो पावर के चलते, ठीक है। तो क्या इंडिया भी इसका पार्ट है? इंडिया पार्ट है, लेकिन परमानेंट मेंबर नहीं है। इंडिया भी क्या है, नॉन परमानेंट मेंबर है। तो इसीलिए कहीं ना कहीं हम लोग दब कर आते हैं, तो ये चीज़ है। तो ये 15 कंट्रीज हैं, जो कि 10 कंट्रीज हमारे नॉन परमानेंट मेंबर हैं और 5 कंट्रीज परमानेंट मेंबर हैं। अब बात करते हैं कि नॉन परमानेंट मेंबर इंडिया है, ठीक है। तो इंडिया भी presidency क्या कर रहा है, G20 के होल्ड कर रहा है, ये आपको पता ही है, अभी मैंने बताया, तो ये सेकेंड टाइम कर रहा है। बाकी अगर बात करें कि presidency जब इंडिया ले रहा है तो कोई ना कोई तो मुद्दा होना चाहिए। जी हाँ, मुद्दा है, तो बहुत सारे मुद्दा हैं इंडिया के पास जो कि लेकर रखा हुआ है, जैसे कि रिफॉर्मल मल्टीलेटरेशन, यानी कि ये कहने का मतलब ये है कि रिफॉर्म करेगा क्या, ये रिफॉर्म करेगा अभी आपको ट्वेल्व ट्वेल्व दिसंबर को, ठीक है ना, ट्वेल्व दिसंबर को रिफॉर्म करने वाला है। ये रिफॉर्म करेगा मल्टीलेटरिज्म। मल्टीलेटरिज्म का मतलब कि एक आदमी का दबदबा ना रह पाए। ऐसा नहीं है कि अमेरिका है तो अमेरिका ही रहे, अपने अमेरिका ही अपना काम करता रहे, या अमेरिका का ही कहना सुना जाए, तो ऐसा नहीं होना है, ये इंडिया का बनना है, ठीक है। यानी कि एक हम बात करें तो बायोपोलरिटी होनी चाहिए, ठीक है, ना कि यूनिपोलरिटी। यानी कि यूनिपोलरिटी में मतलब कि एक आदमी का पावर देखना नहीं चाहिए, बल्कि सभी को लेकर चलना चाहिए, ये चीज़ है इंडिया का। फिर काउंटर टेररिज्म, काउंटर टेररिज्म के ऊपर फोकस किया जा रहा है। काउंटर टेररिज्म होता रहता है, जैसे पाकिस्तान से काउंटर टेररिज्म, वो बताने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। तो काउंटर टेररिज्म को भी कहीं ना कहीं रोकने की बात की गई इंडिया के द्वारा। international peace security को लेकर बात की गई है कि इंटरनेशनल लेवल पर पीस सिक्योरिटी, सिक्योरिटी होनी चाहिए, पीसफुल शांत, शांति अपनाए रखनी चाहिए। जैसे कि यूक्रेन क्राइसिस देखने को मिला, रसिया कहीं ना कहीं दबाव दबाव बनाता रहता है, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों के लिए भी कहीं ना कहीं बात करने की की जा रही है इंडिया के द्वारा। बाकी economical, cultural, social, social changes देखने को मिल सकते हैं। तो इंडिया का मानना है कि cultural, social and economical changes भी कहीं ना कहीं देखने को मिल, मिलता जाए, तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी इंडिया ऐसा नहीं है कि इंडिया को <clears throat> ऐसे ही मन ब-, मन बना और इंडिया UNSC का कहीं ना कहीं presidency ले लिया या पार्ट बन गया। तो इंडिया, इंडिया में वोटिंग कराई गई इंटरनेशनल लेवल पे, और इंटरनेशनल लेवल पे जब वोटिंग कराई गई यूएन में, तो इंडिया को 193 कंट्री में से 184 कंट्री ने क्या किया, सपोर्ट किया, इसलिए इंडिया के द्वारा यहाँ presidency ली जा रही है। बात करते हैं कि इंडिया क्या <clears throat> कितनी बार ये नॉन परमानेंट मेंबर बना है। और देखिए परमानेंट मेंबर आपको याद करने की ज़रूरत है, नॉन परमानेंट मेंबर नहीं भी याद करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये चेंज होती रहती है अपने अपने हिसाब से। तो इसलिए इंडिया का अगर बात करें तो 1950 में, 1967 में, 1972 में, 1977, फिर 84 में, फिर 91 में, फिर 2011 में और अभी 2022 में देखने को मिल रहा है। तो ये 2022 लेकर ये वाला आज, आज का ये करंट वाला लेकर आठ टाइम्स, एट्थ बार इंडिया ने क्या किया है, नॉन परमानेंट मेंबर का ये बना है यूएन का, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और बाकी अगर बात करें तो अगर बात करें तो G20 जो है, G20 GDP में भी कहीं ना कहीं बड़ा रोल प्ले करती है। जीडीपी में ये इसका 85% कहीं ना कहीं देखने को मिलता है, ठीक है, इंक्लूडिंग। और अगर बात करें पॉपुलेशन, टोटल पॉपुलेशन अगर G20 में से, तो G20 का टोटल पॉपुलेशन में से G20 का पॉपुलेशन कितना है, 65% पॉपुलेशन है। अगर बात करें कहीं ना कहीं ट्रेड का लेकर, तो ट्रेड G20 अगर बात करें तो टोटल ट्रेड जो मिलता है हमारा, तो टोटल ट्रेड में से G20 का ट्रेड पार्टिसिपेट करता है 75%। तो इतना बड़ा ये ग्रुप है, ऐसा नहीं है कि छोटा ग्रुप है, तो बहुत बड़ा लार्ज लेवल पे ये कहीं ना कहीं चेंज करता है आपको इकोनॉमिक्स को भी, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों के साथ ये लेक्चर ख़त्म हुआ और आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छा लगा होगा आपको ये लेक्चर। धन्यवाद।